तो हेलो नमस्कार एवरीवन, मैं आपकी होस्ट आलिया एक बार फिर से आप सबका स्वागत करती हूँ हमारे आपके official YouTube channel Yamuna express पे Gurudev Real Estate में। हम आगे अनदर वीडियो के साथ आपके सामने एक न्यूज़ के थ्रू अपडेट आ रही थी yamuna expressway के क्षेत्र से, तो हमने कहा उसे अपने चैनल के माध्यम से आप तक जल्द से जल्द पहुंचाया जाए। तो हम वीडियो लेकर हाजिर हो गए हैं। वीडियो में एंड तक जुड़े रहिएगा, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। और वीडियो अच्छी लगती है तो उसे लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर लिया करिए। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जेवर एयरपोर्ट के पास कोरियन और जापानी सिटी में बसेगी 200 कंपनियां। अब तक 70 विदेश प्रस्ताव आए हैं इसके लिए। तो अलग अलग क्षेत्र में प्लानिंग करी, बहुत बड़ा शहर है अपने आप में येडा क्षेत्र एक बहुत बड़ा एरिया है जिसमें अलग अलग चीज़ों को अलग अलग जोन में डिवाइड कर दिया गया है। तो कहीं पर रेजिडेंशियल, इंडस्ट्रियल के लिए बहुत बड़े बड़े सेक्टर, बहुत बड़े बड़े सेक्टर, उसमें अलग अलग सिटी बसा दी जाएगी, किसी एक पर्टिकुलर चीज़ से डेडिकेटेड सिटी रहेगी। अब जैसे यहाँ पे बात हो रही है तो ये ज़्यादातर विदेशी कंपनियों से रिलेटेड डेडिकेटेड सिटी बसाई जाएगी, जहाँ पे इस तरह से कंपनियाँ अपने इकाई लगा सकती हैं, वहाँ पे अपना काम कर सकती हैं। तो आइए और न्यूज़ में देखते हैं, आपको और डिटेल में पता चलेगा हम बात किस चीज़ पे कर रहे हैं। यमुना प्राधिकरण के क्षेत्र फोर ए और फाइव ए में विकसित होने वाली कोरियन और जापानी सिटी में सौ सौ कंपनियों को भुवन आवंटित किए जाएंगे। यानी कि सौ सौ कंपनियां होंगी ऐसी जिनको यहाँ पे भूखंड को अलॉट किया जाएगा। और प्राधिकरण को अभी तक सत्तर से अधिक प्रस्ताव इसके लिए प्राप्त हो चुके हैं। यहाँ इलेक्ट्रॉनिक्स और एआई कंपनियों पर जोर रहेगा। इसके साथ साथ कितनी ज़मीन पर कौन सी सिटी बसेगी, आइए एक बार ये भी देखते हैं। प्राधिकरण के निवेश को लेकर जापानी और कोरियन कंपनियों के सकारात्मक रुख को देखते हुए उनके लिए अलग से शहर बसाने की तैयारी है। सेक्टर फोर ए में तीन सौ पैंसठ हेक्टेयर में कोरियन और सेक्टर फाइव ए में तीन सौ पंचानवे हेक्टेयर में जापानी सिटी बसाने की तैयारी कर रहा है प्राधिकरण। यह दोनों सेक्टर जेवर एयरपोर्ट के करीब है। यहाँ निवेश के तौर पर क्षेत्र में इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनियां आएंगी। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि अलग अलग एक तरह से कह सकते हैं डिपार्टमेंट हम बोल सकते हैं, अलग अलग जोन बोल सकते हैं, उसके लिए इन्हें एक पूरा शहर बसा देंगे काफ़ी बड़े बड़े एरिया में, यानी तीन सौ पैंसठ हेक्टेयर एरिया बहुत बड़ा एरिया हो जाता है। तो उसमें पूरी इलेक्ट्रॉनिक की ही इकाई लगाई जाएगी। ये आपकी कोरिया और जापान की कंपनीज होंगी जो अपनी इकाइयाँ यहाँ पे लगाएंगी और काम करेंगी। क्या होगा इनमें खास खास तौर पर semiconductor, AI, artificial intelligence, green hydrogen energy, solar energy और ऑटोमोबाइल सेक्टर में भी निवेश होगा। इस प्रस्तावित सिटी में आधारभूत ढांचा सरकार विकसित करेगी। दोनों शहरों में उच्च स्तरीय सड़कें, बिजली और सुरक्षा के साथ साथ नागरिक सुविधाएं भी उपलब्ध होंगी। कोरियन और जापानी सिटी में उनकी कंपनियों में काम करने वाले लोगों को उन्हीं का परिवेश उपलब्ध कराते हुए घर, स्कूल और हॉस्पिटल समेत अन्य सुविधा भी वहाँ पे उपलब्ध कराई जाएगी। तो इस तरह से पूरी फैसिलिटी दी जाएगी उस पूरे जो शहर को बसाया जाएगा उसमें। तो ये पूरी येडा की प्लानिंग चल रही है। इस पे आगे और जो विस्तृत अपडेट आएगी, जो रिपोर्ट आएगी, उसे भी हम अपने चैनल के माध्यम से आप तक ज़रूर लेकर आएंगे। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। बाकी येडा सिटी से रिलेटेड या फिर Greater Noida से रिलेटेड सेल परचेज के लिए माइंड में कोई भी क्वेश्चन आता है, कहीं पे भी कोई भी डाउट है, तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स को फॉलो करिए, इस पर आप मुझसे कांटेक्ट करिए। साथ ही हमारा Office Address है उसे फॉलो करिए, उसके थ्रू आप हमसे जुड़िए। और Yamuna expressway Gurudev Real Estate हमारा ऑफिशियल YouTube चैनल है, तो उसके थ्रू भी आप हमसे ज़रूर जुड़े रहिए। कमेंट सेक्शन में अपनी राय दिया करें। इस सारे ऑप्शन का यूज़ करके आप हमसे कनेक्ट करिए, कोई भी क्वेरी होती है तो डिस्कस करिए। फिलहाल के लिए इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। मिलेंगे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you so much.